स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे आपको जो आयुष कवच ऐप है उसको कैसे डाउनलोड करना है, उस पर कैसे रजिस्टर करना है, अगर आप पहले से ही रजिस्टर हैं तो कैसे आप योगा के फ़ोटो अपलोड करेंगे, क्योंकि आपको या तो ग्रुप में योगा का रजिस्ट्रेशन करना है और फ़ोटो अपलोड करना है या फिर इंडिविजुअल करना है। तो देखते हैं। देखिए, सबसे पहले आप आयुष कवच ऐप जब सर्च करेंगे तो इस टाइप से आएगा ये आयुष कवच डैश कोविड ऐप। इसको आपको इंस्टॉल करना है। फिर ये आगे नेक्स्ट करेंगे आप, इस टाइप से आते चलेंगे। इसमें फिर आप फिनिश कर देंगे नीचे। फिनिश करने के बाद में आपसे लैंग्वेज पूछेगा, तो आप इंग्लिश या हिंदी जो भी चूज करना चाहते हैं उसको चूज कर लेंगे और उसके बाद में प्रोसीड करेंगे। इसके बाद में डोंट हैव एन अकाउंट नीचे आ रहा है, उस पर आप क्लिक करेंगे साइन अप पे। साइन अप पे क्लिक करने के बाद में आपका नाम पूछेगा और मोबाइल नंबर पूछेगा, तो आप अपना नाम डालना है स्वयं का और मोबाइल नंबर डालना है जिस पे आपके ओटीपी आ जाए, और साइन अप कर देना है। फिर आपका ओटीपी आ जाएगा। और अगर आपका पहले से ही अकाउंट है और आप लॉग आउट हो गए हैं तो आपको साइन इन करना है। तो साइन इन में आपसे डायरेक्ट मोबाइल नंबर पूछेगा और उस पर ओटीपी आ जाएगा। और इसमें allow आयुष कवच Covid to access this devices location, तो वाइल यूजिंग द app, ये जो ऊपर वाला है ऑप्शन, इसको आपको क्लिक करना है। नीचे वाले को क्लिक नहीं करने, नहीं तो फिर वो ऐप नहीं खुलेगा। तो वाइल यूजिंग द app करेंगे आप। देखिए, अगर आपने पहले से ही लॉगिन भी कर रखा है और पहले से ही ऐप आपका साइन इन हो गया है या साइन अप करने के बाद में आपने उस पर मोबाइल नंबर और ओटीपी डाल दिया है, तो फिर आपके पास में इस टाइप से आएगा। तो आपको यहाँ पे जाना है अमृत योग सप्ताह, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपके पास में देखिए तीन टाइप दिखेंगे, इंडिविजुअल योग रजिस्ट्रेशन, ग्रुप योग रजिस्ट्रेशन, योर रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री। तो हम वन बाई वन देखते हैं। इंडिविजुअल योग रजिस्ट्रेशन पे पहले क्लिक करते हैं। तो इसमें आपको डिस्ट्रिक्ट पूछेगा, नेम पूछेगा, मोबाइल नंबर पूछेगा, जेंडर पूछेगा। देखिए फिर नीचे पूछेगा अपलोड फाइल। अपलोड फाइल में जहाँ पे ये सिलेक्ट फाइल लिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। सिलेक्ट फाइल पर क्लिक करने के बाद में पूछेगा वो कैमरे से करनी है या गैलरी से करनी है। तो जहाँ पे भी आपकी इमेज होगी, अगर कैमरे से आप डायरेक्ट खींच के अपलोड करना चाहते हैं तो डायरेक्ट खींच के अपलोड कर दीजिए, और गैलरी से करना चाहते हैं तो गैलरी पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपने फाइल सेलेक्ट कर ली। अब देखिए फाइल सेलेक्टेड, अब ये फ़ोटो आ जाएगा इसमें। इसके बाद में आपको ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद में इंडिविजुअल रिकॉर्ड एडिट सक्सेसफुली, तो इंडिविजुअल योगा रजिस्ट्रेशन हमने कर दिया, इसको आपको ओके कर देना है। अब देखिए, देखते हैं कि कहाँ पे हमारा फ़ोटो सेव हुआ है और कौन सा फ़ोटो सेव हुआ है। Your registration history, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो देखिए ये आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा, टाइप आ जाएगा, पार्टिसिपेंट्स आ जाएगा, डेट आ जाएगी और आपका जो आपने फ़ोटो अपलोड किया है वो आ जाएगा। अब देखिए हम ग्रुप योग रजिस्ट्रेशन करते हैं, पूरे विद्यालय का करना है या पूरी कम्युनिटी का करना है, तो आप ग्रुप योग रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में वो आपसे नाम, मोबाइल नंबर पूछेगा, नीचे ऑर्गेनाइजेशन नेम पूछेगा, तो ऑर्गेनाइजेशन नेम में आपको विद्यालय का नाम डालना है। नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स, इधर मेल डालने हैं, इधर फीमेल डालने हैं, इधर अदर डालने हैं। कोई ट्रांसजेंडर है तो यहाँ पे ट्रांसजेंडर का डालना है, नहीं तो आपको मेल और फीमेल डालने हैं। 500 मेल, 500 फीमेल और 500 अदर डाल सकते हैं आप। फिर अपलोड फाइल में आप सेलेक्ट फाइल पे जाएंगे तो पूरे ग्रुप का फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे। तो ये ऑप्शन पूछेगा select a file from gallery, पहले से फ़ोटो खींच लिया आपने तो गैलरी से सेलेक्ट कर लेंगे, या कैप्चर एन इमेज, तो इसमें आप डायरेक्ट कैमरे से फ़ोटो खींच के अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद में आप ऐड करेंगे नीचे और उसी तरीके से आपका रिकॉर्ड एडिट सक्सेसफुली आ जाएगा। और आप, और उसके बाद में आप your registration history में देख सकते हैं जो भी आपने फ़ोटो अपलोड किए हैं। तो आप जब भी कर रहे हैं, आज कर रहे हैं, कल योगा दिवस है तो योगा दिवस के अवसर पे आप कल सुबह कर रहे हैं, फ़ोटो खींचने के बाद में अपलोड कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि उसी टाइम पे आपको लाइव फ़ोटो अपलोड करें। अगर आपको और भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.